स्टुडेंट्स, आज की जीके की क्लास में हम चैप्टर नाइन करेंगे फैदर फ्रेंड्स, पंक वाले मित रीट दा क्लूज एंड राइट दा नेमस आप दा फोलोईंग देखे बचो, यहाँ पर आपको कुछ क्लूज दे रखें आपको यह क्लूज पढ़ने हैं और इनके नाम लिखने हैं पर्स्ट देखिए, इस बर्ड लुक्स लाइक पैरोड, बट हैज अ क्रेस्ट विच इट कैन रेज एड़े देखे बचो, इस पिच्चर के अंदर आप जो एक बर्ड देख रहे हैं यह देखने में बिल्कुल पैरोड की तरह दिखाई देता है परंतु इसके अंदर एक अलग बात है इसके पास एक क्रस्ट है, एक कल्गी है देखिए बचो, इसके सर पे आप एक कल्गी देख रहे हैं उपर जो मुड़ी हुई है, इसके पास एक कल्गी है जिसे यह अपनी मर्जी से उठा सकता है देखिए बचो, इस बर्ड का नाम है कुकू सेकिड, इस फेमस बर्ड has a strong hooked bee बचो, जो यह आप प्रसित पक्षी देख रहे हैं इसकी एक strong जुकी हुई चोंच होती है that is also used as an extra food for climbing tree जिसका उप्योग यह extra food की रूप में करता है extra pair की रूप में पेडों पे चड़ने के लिए करता है देखिए बचो, इस बर्ड का नाम है पैरो थर्ड देखिए बचो, it makes a nest using its sharp beak as a needle to screw two large leaves together देखिए बचो, यह जो पक्षी है, यह जो बर्ड है यह घोसला बनाने के लिए अपनी sharp beak तीशन जोच, तेज जोच का उप्योग सुई के रूप में करता है जिससे दो बड़े पत्ते जोड़ सके और यह अपना घोसला बना सके ठीके बचो, जो यह पक्षी है, यह अपनी तेज जो जोच है उसका प्योग सुई की तरह करता है दो बड़े पत्तों को जोड़ने के लिए जिससे ये फिर क्या बनाता है अपना घोसला बनाता है देखिए बचो इसलिए इसका नाम है Taylor bird Next देखिए बचो Next है fourth This bird has a largest beak इस bird की एक largest beak होती है लंबी जोच होती है which is up to 18.5 inches long जो 18.5 इंचिस से लंबी होती है इसका नाम क्या है बचो इसका नाम है Australian Pelican फिर्फ देखें बचो This majestic bird can be easily distinguished by its white head and neck which it takes year to attain देखें बचो ये जो आप पिचर में ये bird देख रहे हैं इस राजसी पक्षी को इसके सफेज सिर और गर्दन से आसानी से पहचाना जा सकता है जिसे प्राक्त करने में वर्षों लग जाते हैं देखें बचो ये जो bird है हमें बहुत टाइम बाद नजर आते हैं क्योंकि ये बहुत काम होते हैं देखें बचो इस bird का नाम है ब्लैड इगल ठीके बचो तो देखें आज हमने चैप्टर 9 रिवाइस किया feather friends बचो जिन बचों का ये चैप्टर नहीं हो रखा है वो बच्चे ये चैप्टर अपनी बुक में फिल कर ले बचो आपको ये चैप्टर टेस्ट के लिए याद करना है थेंक यू